Hello students, आज हम टेंथ क्लास के लिए एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फोर और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दो पार्ट्स इसके हमने पहले करवा दिए थे और अगले पार्ट्स हम आज करेंगे। देखिए क्वेश्चन पार्ट्स नंबर थ्री से स्टार्ट करते हैं। इसी क्वेश्चन का थर्ड पार्ट है ये। इसमें कुछ इक्वेशन इस तरीके से दे दी इसमें three x minus five y minus four is equal to zero और ये दी है nine x is equal to two y plus seven. इसको थोड़ा हम एक स्टेप में थोड़ा चेंज करेंगे। जैसे ये फर्स्ट इक्वेशन है, इसको हम क्या करेंगे, three x minus five y is equal to ये माइनस फोर इधर लिख लिया और इसको नाम दे दिया इक्वेशन वन। इसको भी थोड़ा चेंज करना है, इसको क्या करेंगे, नाइन एक्स और ये दो वाई को इधर ले आए, माइनस दो वाई हो गया और is equal to seven. ठीक है, अब वन और टू में क्योंकि हमने पहले विलोपन विधि लगानी है, इसको भी थ्री करो, तीन से मल्टीप्लाई कर दे। तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन तिया नौ एक्स माइनस तीन से तीन पाँच पंद्रह वाई और तीन से इसको करा तो बारह, और यहाँ लिख दिया तीन से गुणा करके समीकरण नंबर एक को तीन से गुणा करिए। यहाँ लिख भी दो समीकरण वन को, समीकरण वन को तीन से गुणा करके। तो अब इसको क्या करना, ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें, इसका डिसाइड हम यहाँ देख के करते हैं। इसकी प्लस ये भी प्लस, तो एक माइनस होना चाहिए, तो इसलिए घटाने पर लिखेंगे, घटाने पर ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा बारह, तो ये कट जाएंगे क्योंकि ऊपर प्लस नाइन है, नीचे माइनस नाइन है, और ये माइनस के दो है प्लस के पंद्रह है, तो तेरह वाई is equal to यहाँ कितना आ गया, माइनस के बारह है प्लस के सात है, तो माइनस के पाँच आ गए। तेरह को उधर ले चलो, वाई की वैल्यू आ गई माइनस पाँच बटे तेरह, ये वैल्यू है वाई की। इस वैल्यू को उठा के समीकरण वन में यहाँ रख दे, वाई का मान समीकरण एक में रखने पर तीन एक्स माइनस पाँच वाई और y की जगह वैल्यू रखी माइनस पाँच बटे तेरह और is equal to four.
अब ये माइनस और ये माइनस जब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस हो जाएगा, पच्चीस बटे तेरह हो जाएगा। ये हो जाएगा तीन एक्स जमा पच्चीस बटे तेरह और बराबर चार। अब इस तेरह को यहाँ से हटाना हमने नीचे से, तो इस पूरी समीकरण को तेरह से गुणा कर दे तो ये यहाँ से हट जाएगा। जैसे तेरह तिया उनतालीस एक्स जमा में पच्चीस बराबर तेरह चौका बावन। इसको गुणा करी उनतालीस आ गया, इसको गुणा करेंगे तो तेरह से तेरह कट जाएगा, पच्चीस रह जाएगा। इसको गुणा करेंगे बावन आ जाएगा। अब पच्चीस को उधर ले चलो, thirty nine x is equal to हो गया बावन माइनस पच्चीस। अब बावन में से पच्चीस घटा दिए, सत्ताईस बच गए, is equal to सत्ताईस भी लिख सकते हैं। एक्स की वैल्यू निकालनी है तो x is equal to क्या आ गया, सत्ताईस बटे उनतालीस, सत्ताईस बटे उनतालीस। ये कटते हैं किसी से, तीन से कटते हैं, तीन निम सत्ताईस हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन निम सत्ताईस, और इसको काटेंगे ये हो जाएगा तेरह। तो ये एक आ गया नौ बटे तेरह और एक वैल्यू आई थी माइनस पाँच बटे तेरह। अब इसी क्वेश्चन को सेकंड मेथड से, उसमें हमें क्या करना है, ये दोनों जो इक्वेशन है इसमें से वैल्यू निकालो, इसमें पुट करो। जैसे three x is equal to पाँच वाई प्लस का हो जाएगा, इधर ले गया, और प्लस फोर पहले ही प्लस का है, और x is equal to हो गया पाँच वाई प्लस फोर बटे तीन। ये वैल्यू है x की, और ये पुट करनी है दूसरी इक्वेशन में। इसमें नाइन एक्स या लिख दें, x का मान समीकरण दो में रखें, यह समीकरण नाइन एक्स, तो नाइन तो हम लिख लेंगे, x की जगह ये रखेंगे फाइव वाई प्लस फोर बटे तीन, और इसके आगे यहाँ माइनस दो वाई और is equal to seven. ये अब इस तीन से you cut जाए, तीन तीन नौ। अब तीन की मल्टीप्लाई करेंगे दोनों के साथ, पंद्रह वाई प्लस में बारह माइनस दो y is equal to seven. पंद्रह वाई प्लस के हैं, दो वाई माइनस के, तो तेरह वाई बच गया, और इस बारह को उधर ले जाएंगे तो माइनस का हो गया, तो तेरह वाई is equal to कितना हो गया माइनस फाइव, और y की वैल्यू क्या आ गई माइनस फाइव बटे तेरह, यानी कि जो यहाँ आई थी माइनस पाँच बटे तेरह। अब इसको उठा के समीकरण इसमें ही यहाँ रख दें, y का मान समीकरण एक में पुट करें या एक में रखने पर ये हमने समीकरण एक से ही लिया, x is equal to पाँच वाई, यानी कि पाँच वाई की जगह ये रखेंगे माइनस पाँच बटे तेरह और जमा चार और बटे तीन। तो यहाँ देखिए कैसे सॉल्व करेंगे इसको। जब इसको गुणा करेंगे माइनस पाँच गुणा पाँच माइनस पच्चीस बटे तेरह हो गया, और माइनस पच्चीस बटे तेरह जमा चार है, यहाँ लिख भी दो माइनस पच्चीस बटे तेरह और जमा चार बटा एक लिख दिया इसको मैंने, और नीचे है इसके तीन, यहाँ यानी कि इसके बटे है तीन, इसको यहाँ रखो, ठीक है। अब इसको सोल्व करना, हम कैसे सोल्व करेंगे, इसका तेरह और एक का तेरह एल सी एम लिया, यहाँ करते हैं हम तेरह एल सी एम लेंगे तो ये तो हो जाएगा माइनस पच्चीस एज it is, और जमा में ये हो जाएगा बावन, और यहाँ इन दोनों का हमने तेरह एल सी एम लिया था और नीचे हमारा तीन, ठीक है। अब माइनस पच्चीस प्लस बावन कितना हो गया, सत्ताईस प्लस का हो गया सत्ताईस बटे तेरह और बटे तीन। यह देखिए यहाँ थोड़ा स्पेस हमें मिले है, लेंगे x की वैल्यू आ गई सत्ताईस बटे तेरह और इसके बटे तीन है, उस तीन को हम ऐसे लिख सकते हैं वन बाई तीन, तीन से इसको काट दो, तीन निम सत्ताईस, तो x की वैल्यू क्या आ गई नौ बटे तेरह, यानी कि यही आ गई नौ बटे तेरह। तो ये है दोनों मेथड हमारे, इस प्रकार से आप करें। ये फोर्थ पार्ट है, फर्स्ट क्वेश्चन का ये फोर्थ पार्ट है। इसमें क्या है, इस प्रकार से इक्वेशन दे दिया आपको, एक ये और एक ये। इसको हमने सिंपल इक्वेशन के रूप में बदलना है। कैसे बदलेंगे, या देखिए बटे दो है बटे तीन है, दो और तीन का एल सी एम होता है छह लघुत्तम, तो छह से मल्टीप्लाई कर दो पूरी समीकरण को, छह से गुणा करने पर, छह से इसको गुणा करेंगे तो दो से छह को काटेंगे तीन एक्स आ जाएगा, जमा इसको भी छह से गुणा करेंगे, नीचे तीन है, तीन दूनी तो दो दूनी चार वाई आ जाएगा, और इधर माइनस छह आ जाएगा। इसको रखेंगे हम समीकरण नंबर वन। यहाँ तीन है बटे, तो तीन से मल्टीप्लाई करें, तीन से गुणा करने पर तीन से करेंगे तो हो जाएगा तीन एक्स माइनस तीन से तीन कट जाएगा, केवल y रह जाएगा और यहाँ हो जाएगा नौ। ये समीकरण नंबर दो हमारे, इक्वेशन नंबर टू। हमने पहला एलिमिनेशन मेथड लगाना है। एलिमिनेशन मेथड के लिए क्या है, इनके कोफिशिएंट इक्वल करने, इसके तो पहले से इक्वल है, ये भी थ्री एक्स है, ये भी थ्री एक्स है, तो इसको इसके नीचे लिख लें हम ये तीन x minus y is equal to nine. और अब इनको क्या करेंगे हम, क्योंकि दोनों के साइन सेम है, ये भी प्लस ये भी प्लस, तो घटाएंगे तब इसका चेंज होगा, ये माइनस हो जाए, ये प्लस हो जाए, ये माइनस, और यहाँ लिख देंगे घटाने पर ये कट जाएंगे। मकसद हमारा यहाँ काटने का ही है, एक कट जाए x cut गए तो y बच गया, y की वैल्यू निकल जाएगी। ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, तो पांच y बराबर कितना हो गया, ये दोनों माइनस है, माइनस पंद्रह हो गया, तो y की वैल्यू कितना आ गई माइनस पंद्रह बटे में पाँच, और इसको काटोगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, y की वैल्यू माइनस थ्री। इसकी वैल्यू उसमें रख दो, किसमें, समीकरण एक में, y का मान समीकरण एक में रखें, ये समीकरण एक तीन एक्स जमा चार वाई, चार और y की जगह माइनस तीन is equal to minus छः। यहाँ देखिए हमने केवल y की वैल्यू पुट करी है माइनस थ्री, तो ये क्या आ गया तीन एक्स माइनस इसकी मल्टीप्लाई करी बारह और माइनस छः, बारह को उधर ले चलो, तीन एक्स is equal to बारह माइनस छः हो जाएगा, और x की वैल्यू क्या आएगी, इसमें से घटा छः और ये आ जाएगा बटे तीन, तो x की वैल्यू क्या आएगी दो आएगी। अब सेकंड मेथड लेंगे। सेकंड मेथड में हमने क्या करना है, उसमें हमने कोफिशिएंट इक्वल नहीं करने, गुणांक बराबर नहीं करने, एक x की वैल्यू निकाल के दूसरी समीकरण में पुट करनी है। देखो यहां से निकाले हम समीकरण नंबर एक ये है, इसको छोड़ो हम समीकरण दो से निकालते हैं वैल्यू और फिर एक में रखते हैं, ये है दो। इसमें से अगर हम वैल्यू निकालें तो यहाँ तीन एक्स बराबर y को उधर ले चलें प्लस हो जाएगा, यहाँ x is equal to सीधा x लिख दिया हमने, पहले y को उधर ले गए y plus नौ हो गया, y plus नौ और ये जो तीन है ये नीचे आ गया, ये value is equal to x है, x की वैल्यू है। अब इस वैल्यू को क्योंकि इस समीकरण से निकालिए दो से, तो हमने रखना पड़ेगा समीकरण एक में, तो यह लिख दे x का मान समीकरण एक में रख, आज ये समीकरण एक पे ये है तीन एक्स, तो तीन तो हम लिखेंगे, x नहीं लिखेंगे, x की जगह ये लिखेंगे y plus nine बटे थ्री। इसके बाद है चार y बराबर माइनस चार, ये रखें। अब इस तीन से ये तीन कट जाएगा, सीधा ऊपर वाला पोर्शन बच गया y plus nine plus four y is equal to minus six. अब इन दोनों को हम ऐड करेंगे, चार और एक पाँच हो गया, पाँच वाई बराबर इस नाइन को उधर ले चलेंगे, ये भी माइनस हो जाएगा, तो पाँच y is equal to कितना हो गया, माइनस के पंद्रह हो गए। जब इनको हम ऐड करेंगे माइनस नाइन माइनस सिक्स को जोड़ेंगे माइनस पंद्रह हो गया, पाँच को उधर ले चलो, y is equal to हो गया माइनस पंद्रह बटे पाँच, और इसको काटेंगे तो इसकी क्या आ गई, माइनस थ्री आ गई y की वैल्यू जो यहाँ आई थी। अब इस वैल्यू को, y की वैल्यू इसमें रख देंगे, y का मान समीकरण दो में रखें, समीकरण दो कहाँ है, ये है, इसमें रखो या इस दो से हमने ये वैल्यू x की निकाला कि इसमें रखो, एक ही चीज है। चलो यहाँ रखते हैं x is equal to y, y की वैल्यू है माइनस थ्री है, प्लस नाइन और बटे थ्री, तो ये क्या आ जाएगा, ऊपर वालों को जब हम जोड़ेंगे माइनस थ्री प्लस नाइन को जोड़ेंगे छः आ जाएगा और बटे तीन है, इसको काटेंगे तो यह कितनी आएगी, दो, x की वैल्यू दो आ गई जो यहाँ भी दो आई थी। और लास्ट में आपने ये भी बताना है कि कौन सा कौन सी विधि या कौन सा मेथड अधिक उपयुक्त है, तो दोनों ही उपयुक्त। अब आ, बस आज इतना ही काम आपको दिया जाएगा। आप समझ गए होंगे, दोनों विधियां अच्छी तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की है, तो आप इनकी प्रैक्टिस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Okay, thank you.